बच्चों, आज हम कक्षा 11 का जो चैप्टर लेकर आए हैं वो लेकर आए हैं अपूर्ण लेखों से किस तरीके से खाते आप तैयार करेंगे, जो कि आपका अध्याय संख्या 11 है। और आज इसके भाग फर्स्ट में हम बात करेंगे कि अपूर्ण लेखे क्या होते हैं, इसकी सैद्धांतिक जानकारी क्या है, इसकी विशेषताएं, इसके गुण दोषों के बारे में बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आपकी पाठ्यपुस्तक का चैप्टर अपूर्ण लेख अधिलेखों से खाते किस तरीके से तैयार किए जाते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। जैसा नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, अपूर्ण लेखे। अपूर्ण लेखे मतलब ऐसे लेखे जो पूर्ण नहीं है। आप सभी जानते हैं कि लेखांकन में दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों का पालन किया जाता है। दोहरा लेखा प्रणाली से मतलब जब व्यापार में कोई भी व्यवहार होता है तो समान राशि से नाम और जमा पक्ष में लेखा किया जाता है, और ऐसा आपने किया भी है और उसके लिए आपने पूरी एक लेखांकन प्रक्रिया को फॉलो किया है। अपूर्ण लेखे भी आपको तभी समझ में आएंगे जब आपने डबल एंट्री सिस्टम को समझा है। अगर मैं डबल एंट्री सिस्टम या दोहरा लेखा प्रणाली की बात करूं तो आपने पूरी एक लेखांकन प्रक्रिया को फॉलो किया है। सबसे पहले व्यवहार, व्यवहार का लेखा आपने प्रारंभिक पुस्तकों में जर्नल में किया है। जर्नल में करने के बाद आपने उससे खतौनी की है, खतौनी के शेष निकालकर आपने तलपट तैयार किया है और तलपट से आपने तैयार किए हैं व्यापार के अंतिम खाते, जो कि व्यापार की आर्थिक स्थिति और व्यापार के लाभ या हानि के बारे में जानकारी देते हैं। लेकिन अपूर्ण लेखों में यह सब करना संभव नहीं हो पाता, क्योंकि अपूर्ण लेखों का मतलब ही ऐसी लेखा पद्धति है जिसमें दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों का पालन नहीं होता या दोहरा लेखा प्रणाली अपनाई नहीं जाती। अपूर्ण लेखों का अर्थ, लेखांकन में जिन लेन देनों का लेखा दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर नहीं होता है, यानी कि आप लेखा प्रणाली के अनुसार नहीं किया जाता है, ऐसे लेखे अपूर्ण लेखे कहलाते हैं। यद्यपि लेखांकन इसे इकहरी लेखा प्रणाली भी कहते हैं, इकहरी लेखा प्रणाली कहते हैं, लेकिन वास्तव में इकहरी लेखा प्रणाली की अगर मैं बात करूं स्टूडेंट्स तो इकहरी लेखा प्रणाली कोई प्रणाली है ही नहीं, इसलिए इस विधि को अपूर्ण लेखा विधि ही कहना ज्यादा उपयुक्त होगा। अब बात करते हैं अपूर्ण अभिलेखों की विशेषताएं। क्या विशेषताएं हैं इसमें, क्या इसमें गुण पाए जाते हैं, उनके बारे में हम आगे बात करेंगे। लेकिन विशेषताओं की अगर हम बात करें तो जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है कि जो अपूर्ण लेखा विधि है वो एक विधिवत प्रक्रिया नहीं है। क्योंकि विधिवत प्रक्रिया क्यों नहीं है? क्योंकि आपने देखा होगा दोहरा लेखा प्रणाली सिद्धांतों में जो अकाउंटिंग का जो प्रोसेस है या जो लेखांकन की प्रक्रिया है वो पूरे एक प्रोसेस से गुजरती है, ठीक है। लेकिन अपूर्ण लेखा विधि में यह प्रक्रिया नहीं अपनाई जाती है, केवल व्यक्तिगत खाते रखे जाते हैं। आप सभी जानते हैं कि खाते तीन प्रकार के होते हैं, व्यक्तिगत खाते, नाममात्र खाते और वस्तुगत खाते। तो डबल एंट्री सिस्टम या दोहरा लेखा प्रणाली में हम सभी खातों में लेखा करते हैं।
लेकिन यहां पर मुख्य तौर पर केवल व्यक्तिगत खातों का हिसाब किताब रखा जाता है, स्पेशली देनदार और लेनदार, उनसे संबंधित हिसाब किताब रखा जाता है, बाकी खातों में विशेष तौर पर लेखा नहीं किया जाता है। तो वास्तव में ये भी इस प्रणाली की एक विशेषता आप कह सकते हैं कि इसमें केवल व्यक्तिगत खाते रखे जाते हैं, नाममात्र खाते और वस्तुगत खातों की कोई सूचना नहीं रखी जाती है। लाभ हानि की गणना एकदम शुद्धता से नहीं होती। लाभ हानि की गणना तो कर लेंगे, हम सीखेंगे कि अपूर्ण लेखों की स्थिति में भी लाभ हानि की गणना कैसे की जाती है, लेकिन सब जो आधे कार्य होंगे इसमें वो अनुमानित आधार पर होंगे, तो जो लाभ हानि की गणना होगी वो पूर्ण शुद्धता के साथ नहीं हो सकती, जैसा कि हमने दोहरा लेखा प्रणाली में किया है। ऐसी विधि से रखे गए लेखे कम विश्वसनीय होंगे व कम तुलनीय होंगे। बिल्कुल ऐसी विधि से जो लेखे रखे हैं या हमने आधे अधूरे लेखे तैयार किए वो कम विश्वसनीय होंगे, उन पर जनता, ग्राहक या व्यापार के जो भी पक्षकार हैं जो सूचना जानना चाहते हैं, यदि अपूर्ण लेखा विधि के लेखे आप उनके सामने प्रस्तुत करेंगे तो वो उन पर कम विश्वास करेंगे। अपूर्ण लेखे रखने के कारण, क्या कारण है कि कोई व्यापारी अपूर्ण लेखे रखेगा? पूर्ण ही रख ले, अपूर्ण लेखे रखने के क्या कारण है? लेखांकन सिद्धांतों के अभाव में, यानी किसी को अगर लेखांकन सिद्धांतों की जानकारी नहीं है और वो अपने व्यापार के लेखे लेखा विधि अपना सकता है, क्योंकि इसमें विशेष ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती है। यह प्रणाली दोहरा लेखा प्रणाली की तुलना में मितव्ययी है। मितव्ययी, मितव्ययी मतलब कम खर्चीली है। दोहरा लेखा प्रणाली में आपको बाकायदा पूरे रजिस्टर, स्टेशनरी का काफी खर्चा करना पड़ता है और यहां तक कि आपको अकाउंटेंट भी रखना पड़ सकता है यदि आपको लेखांकन की जानकारी नहीं है। लेकिन यहां पर ये दोहरा लेखा प्रणाली की तुलना में मितव्ययी है, इसमें कम खर्चा होता है, इस कारण भी लोग इसे अपनाते हैं। प्रलेखों के रखरखाव के लिए कम समय लगता है, प्रलेख ही बहुत कम रखे जाते हैं तो समय तो कम लगना ही लगना है। दोहरा लेखा प्रणाली में तो आपको स्टॉक रजिस्टर रखना होगा, लेजर बुक्स रखनी होगी, जर्नल बुक्स रखनी होगी। यह विधि रखरखाव में दोहरा लेखा विधि की तुलना में सरल है। तो ये वो कारण हुए जिसके कारण व्यापारियों द्वारा अपूर्ण लेखे रखे जाते हैं। अपूर्ण लेखा विधि के दोष, अब इसमें कमियां तो हैं ही, तो दोष तो इस विधि में पाए ही जाएंगे। इस विधि में गणितीय शुद्धता की जांच नहीं होती। दोहरा लेखा प्रणाली में आप गणितीय शुद्धता की जांच करने के लिए स्टूडेंट्स बनाते थे तलपट, और तलपट का योग अगर दोनों तरफ से बराबर आ रहा है तो इसका मतलब यह होता था कि आपने लेखों में कोई गणितीय अशुद्धि नहीं रखी है। लेकिन यहां तो दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों का पालन ही नहीं होता है, इसमें तलपट बनाया ही नहीं जाता है, तो फिर सवाल ही नहीं उठता है कि यहां गणितीय शुद्धता की जानकारी होगी। तो पहला दोष, इस विधि में गणितीय शुद्धता की जानकारी नहीं होती है।
क्योंकि इस विधि में क्या नहीं बन पाता, तलपट नहीं बन पाता। व्यावसायिक क्रियाकलापों के वित्तीय परिणामों का मूल्यांकन और सही निर्धारण नहीं हो पाता। मूल्यांकन तो आप कर लेते हैं, निर्धारण भी आप करते हैं, लेकिन उतना सही और उतना सटीक मूल्यांकन नहीं हो पाता है। व्यवसाय की लाभप्रदता, तरलता, शोधन क्षमता आदि का विश्लेषण नहीं किया जा सकता क्योंकि लेखे ही आधे अधूरे हैं, तो इन चीजों की पूरी जानकारी नहीं मिलती है। गणना की गई आय पर विश्वसनीयता कम होने के कारण आयकर अधिकारियों को संतुष्ट करना मुश्किल होता है। बिल्कुल वो तो यही कहेंगे कि प्रॉपर तरीके से आप लेखे तैयार कीजिए, तो उन्हें आपके द्वारा जो आय आप उन्हें बताएंगे उस पर वो उतना विश्वास नहीं करेंगे जितना विश्वास दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों के आधार पर करते। अपूर्ण लेखा, अब हमने पढ़ लिया कि अपूर्ण लेखा विधि क्या है, अपूर्ण लेखा विधि क्या है। सब अपूर्ण लेखा विधि वह है जिसमें दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों का पालन नहीं हुआ। फिर हमने बात करी इसकी विशेषताओं की, कि इसकी विशेषताएं क्या है, तो विधिवत प्रक्रिया नहीं है, इसी के साथ साथ ये क्या है, कम विश्वसनीय है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो लाभ हानि पूर्ण शुद्धता से नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी इसके कुछ फायदे हैं, जैसे ये विधि मितव्ययी है, इसके साथ साथ इसे रखना आसान है, जिसे लेखांकन सिद्धांतों की जानकारी नहीं है वो भी इस विधि से लेखा कर सकता है। तो इसके कुछ ऐसे गुण भी हैं जिस कारण कुछ जो मध्यम स्तर के व्यापारी हैं या जो बहुत छोटे स्तर के व्यापारी हैं वो इस तरह से लेखांकन को अपनाते हैं। अब बात आती है कि अपूर्ण लेखा विधि में लाभ हानि का निर्धारण करेंगे कैसे, क्योंकि सूचनाएं तो हमारे पास पूरी होंगी ही नहीं। तो अपूर्ण लेखों में लाभ हानि का निर्धारण, किसी भी व्यवसाय के लिए लाभ हानि का निर्धारण करना अत्यंत आवश्यक है ताकि संस्था की प्रगति की सही जानकारी हो सके। अतः अपूर्ण लेखों की स्थिति में भी लाभ हानि का निर्धारण दो विधियों से किया जा सकता है। अब इसमें भी लाभ हानि का निर्धारण दो विधियों से कर सकते हैं। पहली विधि, वर्ष के प्रारंभ अंत की पूंजी की तुलना करके। वर्ष के प्रारंभ और अंत की पूंजी की तुलना कर कर भी आप क्या कर सकते हैं, लाभ हानि का निर्धारण कर सकते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल के तौर पर ऐसे लें, मैं आपको किसी व्यापारी के लाभ नहीं दे रहा हूं, लेकिन मैं आपको यह कह रहा हूं कि एक व्यवसाय के वर्ष के प्रारंभ की पूंजी तीन लाख रुपए थी और वर्ष के अंत की पूंजी चार लाख रुपए थी। तो आप ऐसा कह सकते हैं कि हो सकता है जो एक लाख रुपए की वृद्धि हुई है उसके और भी कारण हो सकते हैं, लेकिन मुख्य तौर पर पूंजी में वृद्धि लाभ करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि पूंजी अगर शुरू में तीन लाख थी और अंत में चार लाख है, तो हो सकता है व्यवसाय ने एक लाख रुपए के लाभ अर्जित किए हों। तो वर्ष के प्रारंभ और अंत की पूंजी की तुलना करके भी आप क्या कर सकते हैं, आप लाभ हानि का निर्धारण कर सकते हैं। इसे अवस्था विवरण तैयार करके, इस विधि का दूसरा नाम है अवस्था विवरण तैयार करके भी आप लाभ हानि को गणना कर सकते हैं। दूसरा है अंतिम खाते तैयार करके। अंतिम खाते यानी वही ट्रेडिंग, पीएनएल और बैलेंस शीट की बात कर रहे हैं। तो अब आप सोचेंगे कि सर इसमें बैलेंस शीट, ट्रेडिंग, पीएनएल कैसे बन पाएंगे जब हमने डबल एंट्री सिस्टम या दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों का पालन किया ही नहीं है, जब उन्हें फॉलो ही नहीं किया तो उसका लेखांकन कैसे होगा। बिल्कुल, यहां पर भी हम उनका निर्धारण कर सकते हैं, लेकिन जो सूचनाएं नहीं होंगी उन्हें कैसे जुटाया जाता है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अभी सैद्धांतिक जानकारी है कि अपूर्ण लेखा विधि में लाभ हानि का निर्धारण करने की दो विधियां हैं, प्रारंभिक पूंजी की तुलना करके और अंतिम पूंजी की तुलना करके। वर्ष के प्रारंभ व अंत की पूंजी की तुलना करके या अवस्था विवरण तैयार करके। अब देखिएगा, सामान्यतः वर्ष के दौरान कमाया गया लाभ पूंजी में जोड़ा जाता है। जैसा कि आपने वित्तीय विवरण फर्स्ट और वित्तीय विवरण सेकंड में सीखा है कि जब हम चिट्ठा बनाते हैं तो कैपिटल में जो लाभ हानि खाते के द्वारा जो नेट प्रॉफिट शो होता है उसे कैपिटल में ले जाकर जोड़ते हैं। तो ये भी कह रहा है सामान्यतः वर्ष के दौरान कमाया गया लाभ पूंजी में जोड़ा जाता है। तब प्रारंभ अंत की पूंजी की तुलना करके भी वर्ष का लाभ या हानि की गणना कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको उदाहरण दिया कि वर्ष के प्रारंभ की पूंजी 3 लाख और वर्ष के अंत की पूंजी 4 लाख, तो संभावना है, हो सकता है कि व्यवसाय ने 1 लाख रुपए का लाभ कमाया तभी पूंजी में वृद्धि हुई है। हालांकि पूंजी में वृद्धि का कारण केवल लाभ ही नहीं है, और भी कारण हो सकते हैं, जैसे व्यापारी ने अतिरिक्त पूंजी लगाई या पूंजी पर ब्याज दिया गया, और भी बहुत सारे कारण हैं। तो कुल मिलाकर लेकिन इसकी संभावना है कि अगर पूंजी में वृद्धि हुई है तो संस्था ने इतना लाभ कमाया है। इस हेतु एक विवरण बनाया जाता है जो कि निम्न प्रकार है। अब हम आ रहे हैं प्रैक्टिकल पार्ट पर कि पहली विधि को किस तरह से अप्लाई करेंगे। तो लाभ हानि की गणना करने के लिए एक विवरण, एक स्टेटमेंट बनाया जाता है, वो आपके सामने है students. Statement of profit and loss for the year ended, बिल्कुल इसमें किस तरीके से निकाला जाएगा, हम विधि की बात कर रहे हैं प्रारंभिक व अंतिम पूंजी की तुलना करके। सबसे टॉप पर आपको नजर आ रही होगी capital as at the end of the year, computed from the statement of affair as the end of the. कई बार आपको अंत की पूंजी दी जाएगी और कई बार नहीं दी जाएगी, तो उसे कैसे निकालेंगे, उसे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर या अवस्था विवरण या स्थिति विवरण बनाकर निकालेंगे, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं, ऐसा मान लीजिए आपको क्लोजिंग कैपिटल दी गई है, तो statement of profit and loss में सबसे पहले सबसे टॉप पर वर्ष के अंत की पूंजी को रखा जाएगा, क्लोजिंग कैपिटल को रखा जाएगा, उसमें जोड़े जाएंगे ड्राइंग ड्यूरिंग द ईयर, जो भी व्यापारी ने वर्ष के दौरान आहरण किए उसे आप जोड़ दीजिए, और यदि व्यापारी ने कोई एडिशनल कैपिटल लगाई है तो उसे घटा दीजिए। तो एक बार फिर से सुने, क्लोजिंग कैपिटल में आपको ऐड करना है वर्ष भर के आहरणों को और एडिशनल कैपिटल को घटाना है। ऐसा करने के बाद जो पूंजी निकल कर आती है उसे कहते हैं समायोजित पूंजी, एडजस्टेड कैपिटल, और उसमें से ओपनिंग कैपिटल को घटा दीजिए। ओपनिंग कैपिटल को घटाने के बाद जो प्रॉफिट निकल कर आता है वो profit and loss of the current year निकल कर आएगा। एक बार फिर से सुने, सबसे टॉप पर लिखी जाएगी क्लोजिंग कैपिटल, क्लोजिंग कैपिटल में जोड़ा जाएगा ड्राइंग और घटाया जाएगा एडिशनल कैपिटल को, तो जो निकल कर आएगा वो क्या कहलाएगा स्टूडेंट्स, वो कहलाएगा एडजस्टेड कैपिटल। और फिर उसमें से क्या लेस होगा, ओपनिंग कैपिटल, तो जो डिफरेंस बचेगा वो बचेगा प्रॉफिट या फिर लॉस। अगर पॉजिटिव बैलेंस बचता है, अगर धनात्मक शेष बचता है तो उसे आप कहेंगे शुद्ध लाभ, और अगर माइनस में शेष आ रहा है तो उसे कहेंगे आप शुद्ध हानि।
यदि शेष सकारात्मक है, पॉजिटिव है, तो वर्ष के दौरान अर्जित लाभ प्रदर्शित करेगा, लेकिन नकारात्मक शेष होने पर फर्म द्वारा अर्जित हानि को बताएगा। इसे लेखांकन समीकरण के रूप में निम्न प्रकार बता सकते हैं। अब जो स्टेटमेंट हमने बनाया है उसे हम इस समीकरण के रूप में भी लिख सकते हैं, सूत्र के रूप में भी लिख सकते हैं। वर्ष के अंत की पूंजी प्लस आहरण माइनस अतिरिक्त पूंजी और फिर वर्ष के प्रारंभ की पूंजी। तो स्टूडेंट्स प्लीज इसे ध्यान रखिएगा, इस सूत्र बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, छोटे प्रश्नों में इस सूत्र से ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब इस स्टेटमेंट को समझाने के लिए आपके लिए एक सवाल लेते हैं। उदाहरण के लिए निम्न सूचना है जो शीतू के प्रलेखों से ली गई है। वर्ष के आरंभ की पूंजी दे रखी है एक लाख बीस हजार, वर्ष के अंत की पूंजी दे रखी है दो लाख, वर्ष के दौरान लाई गई पूंजी यानी एडिशनल कैपिटल दे रखी है पचास हजार और वर्ष के दौरान एक स्वामी द्वारा पूंजी का आहरण किया गया तीस हजार। और आपको निकालना है क्या? आपको निकालना है प्रॉफिट फॉर द ईयर. तो एक बार फिर से सुनिए, जो अंतिम पूंजी है उसमें आहरण को जोड़ा जाएगा और अतिरिक्त पूंजी को घटाया जाएगा। इसके बाद जो आएगा वो समायोजित पूंजी आएगी और समायोजित पूंजी में से ओपनिंग कैपिटल को घटा दिया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। कैपिटल आपको दे रखी है दो लाख, क्लोजिंग वाली अंतिम पूंजी कितनी दी हुई है दो लाख। आहरण आपको दे रखे हैं स्टूडेंट्स तीस हजार, तो ये आता है दो लाख तीस हजार। अब इसमें से क्या लेस होगा? इसमें से आपको लेस करना है स्टूडेंट्स एडिशनल कैपिटल को। एडिशनल कैपिटल दी गई है पचास हजार, तो ये बचेगा एक लाख अस्सी हजार। ये जो एक लाख अस्सी हजार आया है स्टूडेंट्स, इसे कहा जाएगा समायोजित पूंजी। और इसमें से ओपनिंग कैपिटल को लेस कर दीजिए। ओपनिंग कैपिटल है एक लाख बीस हजार रुपए। और अब जो प्रॉफिट निकल कर आता है वो प्रॉफिट निकल कर आता है साठ हजार रुपए फॉर द ईयर. अब ये तो बात होती है स्टूडेंट्स जब आपको प्रश्न एक सिंपल साधारण सा दिया जाए जिसमें ओपनिंग कैपिटल यानी प्रारंभिक पूंजी, अंतिम पूंजी सब आपको तैयार कर कर दी जाए और आप इस तरीके से स्टेटमेंट बनाकर प्रॉफिट को निकाल लें, यानी जरूर इस साल का प्रॉफिट रहा होगा साठ हजार। अच्छा ऐसा क्यों हुआ, पहले तो इसकी हम प्रैक्टिकली बात कर लेते हैं। अगर मैं दोहरा लेखा प्रणाली की बात करूं तो वहां पर स्टूडेंट्स आप क्या करते थे, जो शुरू की पूंजी होती थी एक लाख बीस हजार रुपए, इसमें याद कीजिए आप प्रॉफिट जोड़ा करते थे, एडिशनल कैपिटल जोड़ा करते थे, क्योंकि इससे पूंजी में वृद्धि हो रही है, तो ये हो गई आपके दो लाख तीस हजार। और इसमें से आप ड्राइंग को लेस कर दिया करते थे तो कैपिटल आ जाती थी दो लाख। ये कैपिटल आप बैलेंस शीट में दिखाया करते थे। अब की बार हमें ये साठ हजार रुपए प्रॉफिट के गायब किए हैं, बाकी ये वाली कैपिटल और ये वाली कैपिटल, तो हमें कैलकुलेशन को रिवर्स करना होगा। और कैलकुलेशन को रिवर्स करने के लिए क्या करना होगा, दो लाख में से तीस हजार घटे हुए तो दो लाख में तीस हजार जोड़कर दो लाख तीस हजार, इसमें एडिशनल कैपिटल पचास हजार जोड़नी है, वो घटानी है क्योंकि जुड़ी हुई है, एक लाख अस्सी हजार समायोजित पूंजी, और फिर इसमें से ओपनिंग कैपिटल जुड़ी हुई तो वो लेस करनी, तो आपके प्रॉफिट आ जाएंगे साठ हजार रुपए। इस तरीके से आप ये सीधी कैलकुलेशन है जो दोहरा लेखा प्रणाली में किया करते थे, और इस तरीके से आप इससे ओपनिंग कैपिटल घटाकर प्रॉफिट की गणना कर सकते हैं। लेकिन मैं बात कर रहा था कि ये तो बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न हुआ जिसमें आपको ओपनिंग कैपिटल भी दे दी गई है, आपको क्लोजिंग कैपिटल भी दे दी गई है, लेकिन यदि ओपनिंग कैपिटल क्लोजिंग कैपिटल ना दी जाए तो क्या होगा स्टूडेंट्स? इसीलिए इस विधि को अवस्था विवरण विधि कहा गया है या स्थिति विवरण विधि कहा गया है। अगर कैपिटल ना दी जाए तो आपको बनानी होगी बैलेंस शीट। आपको वो वर्ष के प्रारंभ की संपत्तियां और दायित्व दे देगा, वर्ष के अंत के संपत्तियां और दायित्व दे देगा, और आपको वो बैलेंस शीट तैयार कर कर कैपिटल निकालनी होगी। अब आप कहेंगे सर बैलेंस शीट तो दोनों तरफ से बराबर आती है, उसमें कैपिटल कैसे निकलेगी? लेकिन यहां पर बैलेंस शीट दोनों तरफ से बराबर नहीं आएगी और जो अंतर होगा उसे आपको पूंजी मानना है। आइए इसके बारे में बात करते हैं। कई बार प्रश्न में प्रारंभिक या अंत पूंजी नहीं दी जाती, अतः उसकी गणना करने हेतु स्थिति विवरण या अवस्था विवरण बनाया जाता है, जिसका प्रारूप निम्न प्रकार है। बिल्कुल बैलेंस शीट की तरह, केवल नाम बदला है। स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, बिल्कुल स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स ही लिखेंगे, बैलेंस शीट नहीं लिखेंगे कि तुलन पत्र दोहरा लेखा प्रणाली सिद्धांतों का पालन करके बनाया जाता है। अब यहां अगर बात की जाए तो ये सभी आपकी मदें परिचित हैं जो मैंने एग्जाम्पल के तौर पर लिखी है। लाइबिलिटीज में ये मदें, इनसे आप परिचित हो, आपको ध्यान देना है इन मदों पर। 99% केसेस में बैलेंस शीट का टोटल असेट्स का ज्यादा होगा, लाइबिलिटीज का कम होगा। मान लीजिए इधर का टोटल है 3 लाख, जबकि इधर का टोटल आ रहा है 1 लाख, इन तीन मदों का, तो अंतर की राशि को 2 लाख को आपको कैपिटल मान लेना है। अगर आपने वर्ष के प्रारंभ की सूचनाओं से बैलेंस स्टेटमेंट ऑफ अफेयर बनाया है तो वो ओपनिंग कैपिटल होगी, और यदि वर्ष के अंत की सूचनाओं से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर बनाया है तो वो अंत की कैपिटल होगी, और अगर शुरू की सूचनाओं से बनाया तो प्रारंभ की कैपिटल होगी। एक बार फिर से सुनने, यदि वर्ष सूचना जो दे रखी है वर्ष के प्रारंभ की दी हुई है तो आपने जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर बनाया है वो बनाया है ओपनिंग वाला, तो उससे ओपनिंग कैपिटल निकलेगी, और वर्ष के अंत की सूचनाओं से बनाया है तो उससे निकलेगी क्लोजिंग कैपिटल। अब आप बोलेंगे सर ये दोनों तरफ लिखने का, कई बार कुछ सवालों में ऐसा हो सकता है कि एसेट्स की तरफ कम पड़ जाए तो आप उसे कैपिटल विड्रॉन लिख सकते हैं, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि व्यापारी ने जितनी पूंजी लगाई है उससे ज्यादा पूंजी व्यापार से निकाल ली है, व्यापार को देना है, इसलिए वो संपत्ति होगी। लेकिन मोस्टली पूंजी इधर ही कम पड़ेगी तो उसे आप अंतर की राशि को कैपिटल कहें। कुछ सवालों में आपको दोनों बैलेंस शीट बनानी पड़ सकती है और कुछ सवालों में आपको एक ही बैलेंस शीट बना सक-, बनानी पड़ सकती है। अगर आपको एक कैपिटल दे दे तो आपको केवल एक ही बैलेंस शीट बनानी होगी। इसी के साथ आज का अपूर्ण लेखों की सैद्धांतिक जानकारी का भाग पूरा होता है। अगले वीडियो में हम पहली विधि के उदाहरणों के साथ मिलेंगे।